रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाता है। अभी स्क्रीन को शेयर करता हूं मैं। तो दोस्तों आप सभी लोगों का वेलकम है psychology of the guest and future of blockchain technology system में, प्रेजेंटेशन में। दोस्तों मेरा नाम rahul, मैं गया बिहार से बिलोंग करता हूं और ये जो टॉपिक है आपको मदद करेगा किस चीज करने में, अपने गेस्ट की साइकोलॉजी को समझने में और उसका अंदर जो क्वेश्चन उठ रहा है लोग पूछता नहीं है। भले आप कितना बोलोगे, अगर आपका कोई मेल में क्वेश्चन है तो आप हमसे पूछो, लेकिन लोग पूछते नहीं है। उसमें क्या करना पड़ेगा आपको, पहले से उसका मन में क्या क्वेश्चन है उसको आपको उस प्लान के जरिए अपना समझ के देना पड़ेगा। वो पूछेगा नहीं कस्टमर आपका। इसीलिए आज का टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, साइकोलॉजी ऑफ द गेस्ट। मतलब जिसको आप प्लान देने जा रहे हो वो आपका गेस्ट है, उसके साइकोलॉजी को समझना और उस टाइप से उसको प्लान प्रेजेंट करना। तो टॉपिक सभी लोगों को क्लियर है यहाँ पे। आगे हम लोग चलते हैं इंट्रोडक्शन में। देखिए, जब भी आप किसी व्यक्ति को प्लान देते हो तो गेस्ट की मानसिकता को दूर करना और blochchain के फ्यूचर को समझाना, ठीक है, आज का टॉपिक में यही होने वाला है। जब आप किसी भी न्यू गेस्ट को प्लान देने जाते हो तो उसके मन में बहुत सारा सवाल आते हैं। उन सारे सवालों को जवाब आज के प्रेजेंटेशन में आपको मिलने वाला है। पहला, psychology of the guest. Psychology, psychology देखिए दो शब्द से मिलकर बना है, साइको प्लस लॉजी। साइको का मतलब होता है मन, लॉजी का मतलब होता है विज्ञान। साइकोलॉजी कहते हैं किसको, सबसे पहले हम लोग इसको समझ लेते हैं। किसी दूसरे व्यक्ति के शरीर के हाव भाव को देखकर उसकी मन की बातों को जान लेना साइकोलॉजी कहलाता है। यानी कि अगर आपके पास कोई ऐसा व्यक्ति आ रहा है जो मतलब उदास है, आप उसका शरीर के हाव भाव को देख के बता दो कि भाई कुछ ना कुछ टेंशन है। तो अगर आपका दोस्त आता है तो आप क्या पूछते हो, भाई क्या टेंशन है बता, बता मेरा साथ शेयर करो, मैं चाहे उसको दूर करा सकता हूँ। तो इस प्रकार से पता कर जाता है। कुछ कोई दोस्त आते हैं आपके पास जो खुशी को ज्यादा, अरे आज तो मजा आ गया, तो आप उसका साइकोलॉजी समझते हो कि शरीर की नहीं, कि भाई कुछ ना कुछ अच्छा बात हुआ होगा इसका साथ, चाहे तो पैसे लॉटरी लगा हुआ, चाहे इसका टीम जीता होगा, चाहे खुद कुछ अच्छा काम किया होगा, इसके वजह से उसका खुश है। तो शरीर के हाव भाव से देख के हम लोग पता कर लेते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं हम लोग साइकोलॉजी समझते हैं लोगों का, भले हम लोग उसको समय समझते हैं कि क्या चीज हो रहा है। शरीर का हाव भाव को देख के जो हम लोग समझ रहे हैं वो क्या हो रहा है, वो क्या हो रहा है, साइकोलॉजी हम लोग समझ रहे हैं उसका। तो उसी को हम लोग समझते हैं कि अगर आप किसी व्यक्ति को प्लान दे रहे हो और गेस्ट कहीं ना कहीं नखरा कर रहा है, तो आपको समझना पड़ेगा कि उसको क्या दिक्कत हुआ होगा, उसका क्लियर करना है हमको। तो देखिए हम आपको आज का प्रेजेंटेशन में क्लियर करते हैं। अब देखिए, जब आप किसी को प्लान दिखाते हो तो प्लान दिखाने निकलते हो तो दस तरह के लोग आपको मिलता है, ठीक है। एक रेशियो है कि जब आप किसी को प्लान दिखाने जाते हो दस तरह के लोग आपको मिलता है। एक, तीन और छह, इसको डिवाइड करते हैं हम लोग, एक सर्कल बनाते हैं, उसमें डिवाइड करते हैं तीनों को एक, तीन और छह में। एक यानी कि खामोखा, तीन सलाहकार और छह डायरेक्ट ज्वाइनिंग। अब वो खामोखा किससे कहते हैं? जो इंसान बड़े से बड़े और अच्छे से अच्छे कामों में छोटी छोटी कमियाँ या नुक्स निकाले, खामियाँ निकाले, उसे खामोखा कहते हैं। अब ये लोग आपके जिंदगी में भी आए होंगे, सभी लोगों के जिंदगी में खामोखा लोग आए ही होंगे। अगर मैं आपको उनका बर्ताव बताऊँगा, उनका साइकोलॉजी बताऊँगा तो आप पकड़ लोगे। अब देखिए, मान लिया जाए आपने एक दुकान से अपना मन पसंदीदा शर्ट खरीदा या टी शर्ट खरीदा, आपका फेवरेट है, पूरा फिटिंग उटिंग पहन के आप जा रहे हो, निकल रहे हो मार्केट में। अब उसमें से कोई दोस्त आपको मिल गया, बोला है भाई शर्ट कितना मिल लिया? भाई पाँच सौ का शर्ट है, मेरे चाचा के दुकान से लेता तुम साढ़े तीन सौ में दिलवा देते हैं। ऐसे लोग आपको मिले होंगे, ऐसे लोग ही खामोखा लोग होते हैं। भाई कलर तुम कैसा ले लिया, मेरे चाचा के दुकान में तो अच्छा कलेक्शन आया था, मैं तो तुमको अच्छा कलेक्शन दिला देता। तो इस तरह के जो लोग होते हैं दोस्तों, वो खामोखा कैटेगरी में आते हैं। जब आप प्लान दिखाने जाओगे किसी व्यक्ति को, मतलब मैं किसी व्यक्ति को Ultima Business का प्लान दिखाने गया, तो वहीं उस समय भी इस प्रकार के लोग मिलेंगे। अरे भाई सब कुछ तो बढ़िया है, गारंटी क्या चाहिए है? अरे भाई सब कुछ तो बढ़िया है, सब कुछ कंपनी का एक्सपीरियंस भी अच्छा है, सीईओ भी नंबर वन है, प्रोडक्ट भी अच्छा इनकम दे रहा है, लेकिन ये चीज होता है ना, मजा आ जाता। इससे बहुत ऐसे एक चीज मैं एग्जाम्पल बोलता हूँ। हम लोग का टीम था जहानाबाद का, वो बार बार एक ही चीज बोले, जब सटीक पर ऑडिट हो जाएगा तब हम ज्वाइन करेंगे, सब कुछ अच्छा है लेकिन सटीक पर ऑडिट हो जाएगा तब हम मतलब ज्वाइन करेंगे। जब सटीक पर ऑडिट हुआ और हम लोग प्लान देखे कि नहीं गए, अब वो दूसरा बहाना बोल रहा है, कुछ और कमियाँ निकाला कि ये चीज हो जाएगा ना तो हम ज्वाइन कर लेंगे, ये चीज हो जाएगा तो ज्वाइन कर लेंगे। तो ऐसे लोग खामोखा कैटेगरी के लोग होते हैं। ऐसे लोगों को शरीर के हाव भाव को देखना है और ज्यादा मेहनत नहीं करना है, छोड़ देना उस व्यक्ति को, कभी नहीं आएगा जिंदगी में इस बिजनेस में, क्योंकि उसका खून में से खामोखा खामोखागिरी बचा हुआ है। भूला जाओ उसको, उसको पर मेहनत नहीं करना है, छोड़ दीजिए वैसे लोगों को। अब आगे हम लोग बढ़ते हैं सलाहकार।
अब देखिए, सलाहकार किसको बोलते हैं? सलाहकार किसी काम के बारे में जानकारी देना या लेना सलाहकार कहते हैं। अब देखिए, यहां से क्वेश्चन उठता है कि सलाह लेना अच्छी बात भी है और बुरी बात भी है, ठीक है। अब सलाह लेना अच्छी बात भी है, बुरी बात भी है। अब कैसे? अब मान लिया जाए कि आपने किसी व्यक्ति को प्लान दिया, उसका नाम राम है। आपने किसी व्यक्ति को प्लान दिया, उसका नाम श्याम है। और आपने किसी व्यक्ति को प्लान दिया, उसका नाम मोहन है। आपने तीन व्यक्ति को प्लान दिया, राम, श्याम और मोहन। अब राम एक स्टूडेंट है मेरी तरह, उसके पास पैसा नहीं है, उसको प्लान अच्छा लगा, ठीक है। जब उस राम व्यक्ति को प्लान अच्छा लगा, अब कहाँ जाएगा पैसा मांगने? मैं स्टूडेंट हूं, मैं पैसा कहाँ से मांगूंगा? अपने पापा से। अब पापा के पास मैं गया कि भाई सतीश सर ने मुझे बहुत जबरदस्त प्लान बताए हैं, अगर मैं इसमें 220 यूरो का पच्चीस हजार रुपए का इन्वेस्टमेंट करूंगा ना, मैं लाइफ टाइम इनकम करने वाला हूँ। तो उसका पापा काची बोलेगा कि बेटा ये मेरा बाल देख रहा है ना, ये सफेद कैसे हुआ है? ऐसा दुनिया में कोई कंपनी नहीं है जिसमें एक बार पैसा लगाने के बाद तुमको लाइफ टाइम इनकम देने वाला है। ये सब चुतिया बनाने का धंधा, ये सब चीज नहीं करो, मैंने बहुत पैसा डुबाया हूं। तो क्या हुआ, राम को तो प्लान अच्छा लगा, लेकिन राम काम नहीं कर रहा है पिता के सलाह के कारण। पिता के कुछ आ, मतलब पास्ट में कुछ ऐसी कंपनियां आई होगी जो उसके साथ स्कैम किया होगा, और वही Ultima Business को वही समझ रहा है, और वो अपने राम को मना कर दिया काम करने में। श्याम कहाँ जाता है? अपने पत्नी के पास सलाह सलाह लेने, सेम उसके साथ वही प्रॉब्लम होता है। मोहन, मोहन को भी सतीश सर प्लान देने गए। अब इसका एक दोस्त है जो मोहन हर काम उससे पूछ के करता है। अब उसका जो दोस्त बोला कि भाई ऐसा कंपनी बेकार होता है, ये क्रिप्टो क्रिप्टो बहुत बेकार है, क्रिप्टो का ना कोई माई बाप है, कैसे चलेगा, कंपनी है बैन हो जाएगा, फलना धगला करके। अब मोहन को भी काम पसंद है, लेकिन वो भी नहीं कर पाया किसी दूसरे का सलाह लेने के लिए। यानी कि कहने का बात यह है यहाँ पे कि अगर मुझे डॉक्टर बनना है तो मैं किसके पास सलाह लेने जाऊंगा? चाय बेचने वाला के पास कभी नहीं जाऊंगा, वो मुझे गलत सलाह देगा। भाई डॉक्टर बनने में करोड़ों खर्चा है, इतना कंपटीशन है, इतना नहीं हो पाएगा, इससे तू चाय बेच, चाय में सस्ता है, इन्वेस्टमेंट कम है, तू बेच सकता है, वही सलाह दे पाएगा वो। मैं एक इंजीनियर हूँ तो इंजीनियर बनने के लिए इंजीनियर देने का सलाह लूंगा। अब मैं जब मैं स्टूडेंट था, मैंने टेंथ पास किया था, अब मैंने एक दोस्त, एक मतलब पड़ोसी भैया थे, उनका था साइंस का डिपार्टमेंट। अब जब उनसे प्लान देने गया मैं कि सर भैया मुझे बताओ कि मैं टेन के बाद क्या लूँ, बोले भाई तू साइंस ले, साइंस में तुम्हारा करियर बनेगा, अच्छा होगा, अच्छी चीज है, अच्छा अच्छा स्कोप होगा आने वाले समय में। और एक और पड़ोसी भैया है, उनका ज्योग्राफी से, जो आर्ट्स से ज्योग्राफी से है, बोले साइंस वाइंस मत ले भाई, इसमें बेकार है, फेल हो जाएगा, ये हो जाएगा, तू आर्ट्स ले, आराम से साल भर तीन साल बैठ के खाना पीना है करना, मौज करना, पास हो जाएगा तू। तो इस तरह से। और मेरे चाचा वो कॉमर्स लिए हुए हैं, वो बोले तुम कॉमर्स लेना है तुमको, कॉमर्स इजी है, कॉमर्स में आसान हो जाएगा, बैंक में जाएगा, बैंक में कंपटीशन कम है, लोग कम इसमें आता है। तो ऐसे लोग मिलते हैं आपको। उसी प्रकार से बहुत ऐसे लोग हैं जो आप प्लान देने जाओगे वो किसी गलत व्यक्ति की सलाह दे लेके खराब हो जाते हैं। तो उनको आपको पहले ही माइंडसेट करना पड़ेगा कि देखो भाई, मैं चार महीना, पाँच महीना, तीन साल, चार साल से blochchain टेक्नोलॉजी से जुड़ा हुआ हूँ और अपना इनकम को एंजॉय कर पा रहा हूँ। मेरे सर देखो तीन साल से काम कर रहा है, इनसे तुम बात करो। चाहे जो व्यक्ति तुमको सलाह लेना ही है तो जो व्यक्ति blochchain में काम कर रहा है उससे तुम जाकर सलाह लो और दिखाओ Ultima Business कैसा कंपनी है। अब अगर वो खराब बोल दिया तो मत करो। अब लेकिन तुमको प्लान है Ultima Business का, blochchain टेक्नोलॉजी का, बिटकॉइन का, अब तुम जा रहे हो किसी दूसरे के व्यक्ति के पास जिसको इसके बारे में कोई आइडिया नहीं है, और वो न्यूज का बात सुना सुनाया बात पे जाके आ, तुम सलाह ले मिल जा रहा है आपको और तुम नेगेटिव हो जा रहे हो। तो पहले आपको माइंडसेट देना पड़ेगा। ये तीन तरह के लोग होंगे आपको जो मिलने वाले हैं। तो इसमें क्या होता है, फिफ्टी फिफ्टी होता है, चाहे तो आपके पास ज्वाइन हो जाएगा, चाहे तो नहीं ज्वाइन होगा, क्योंकि एक बार एक बार नेगेटिविटी चल जाता है ना, वो फिर नहीं सुनने वाला है। लेकिन इसमें आपको छह लोग ऐसे मिलेंगे जो आपके साथ डायरेक्ट ज्वाइनिंग करेंगे, जो लोग प्लान को देखेंगे बिना किसी का सलाह लिए, सेल्फ डिपेंड होके बोलेंगे भाई मुझे इसके साथ काम करना है। जैसे हमारे सतीश सर, डायरेक्ट ज्वाइनिंग, बिना किसी सलाह लिए, बस देखे मुझे काम करना है, डायरेक्ट ज्वाइनिंग, लो भाई पैसा ग्यारह सौ यूरो, आईडी लगा दो, आज खुश है, बिंदास है, सो के आराम से मजा ले रहे हैं। तो ऐसे लोग की तलाश करना पड़ेगा हम लोगों को, तो मिलेंगे आपको दस लोगों में से छह लोग आपको मिलेंगे। उम्मीद करता हूं जो भी मैंने आपको समझाया है अभी लोगों का साइकोलॉजी, उसे आप पकड़ सकते हो इसके बाद में। अब हम लोग आगे चलते हैं। अब देखिए यहाँ पर कुछ चीज होती है जिसको हमको समझना पड़ेगा। सबसे पहले हमको समझना पड़ेगा मौका।
मौका क्या है? किसी भी इंसान के जीवन में अचानक से आने वाली प्रवृत्ति को मौका कहते हैं। इससे कोई रंग रूप और आकार भी नहीं होता। ऐसा आप सभी लोगों के लाइफ में एक ऐसा समय आया होगा, एक ऐसा चीज आया होगा जिसको जाने के बाद आप पछता रहे होंगे कि नहीं, अगर हम उस समय ये चीज कर लेते हैं तो आज हम कहाँ से कहाँ रहते हैं। जितेंद्र सर अनुभवी हैं, वो बता सकते हैं, और भी हमारे बीच कुछ लोग हैं जो बता सकते हैं कि उनके लाइफ में कुछ ना कुछ आया होगा, एक ऐसा समय अगर ये चीज कर लेता तो उनका पूरा लाइफ 360 डिग्री चेंज हो जाता, लेकिन वो उस समय उस चीज को नहीं पकड़ पाए। उसी तरह से जिसके पास Ultima Business जा रहा है, जिसके पास blochchain टेक्नोलॉजी जा रहा है, वह इंसान उस समय अगर पकड़ लेगा उसका लाइफ चेंज हो जाएगा। जैसे कि जितने भी लोग हमारे बीच हैं उनके पास मौका आया था और उनके पड़ोसी के पास भी मौका आया था, लेकिन आज हम सभी लोग blochchain टेक्नोलॉजी में अपने आप को ज्वाइन करवा लिए हैं और आज सीखते हुए आगे बढ़ रहे हैं। ये मैंने हम लोगों ने समय पे मौका को पकड़ा है, तभी हमारा लाइफ को चेंजिंग हो रहा है। आज घर पे बैठे हुए वन क्लिक में रिवॉर्ड, वन क्लिक में रिवॉर्ड आ रहा है। लेकिन बहुत ऐसे लोगों के पास मौका आया होगा, अगर आपका अपलाइन नंदकिशोर सर, सतीश सर का अपलाइन है, अभिमन्यु सर मेरा अपलाइन है, अभिमन्यु सर हजारों लोगों को बोले होंगे प्लान देने के लिए, लेकिन उसमें से मेरे पास मौका आया, मैंने पकड़ लिया, आज मेरा लाइफ चेंज है 360 डिग्री। नंदकिशोर सर भी बहुत लोगों के पास प्लान देने गए होंगे, लेकिन सतीश सर मौका को पकड़ लिए हैं जिनका लाइफ चेंज है। कुतुबुद्दीन सर भी बहुत लोगों को मौका देने के गए होंगे, कमलेश वर्मा मैम को प्लान दिए हैं, वो समझ लिए हैं, आज लाइफ चेंजिंग। वैभव सर भी बहुत, मुन्ना सर भी बहुत लोगों को प्लान देने गए होंगे, लेकिन वैभव सर उनको प्लान को समझे, एक अनजान व्यक्ति के पास मौका आया किसी अनजान व्यक्ति के थ्रू, लेकिन वो समझे और मौका को ग्रेप्स किए, आज उनका लाइफ 360 डिग्री चेंज हो गया। आज सऊदी अरब को छोड़ के इंडिया में रह के अपने लाइफ को एंजॉय कर पा रहे होंगे। तो मौका बिना बोले आता है, इसका कोई रंग रूप नहीं होता है। जो समय पे पकड़ लेता है उसका लाइफ चेंज हो जाता है, और जो बोलता है यार ऐसा ऐसा मौका तो बहुत आएगा, वही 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 करता है जो आज कर रहा है वो। तो मौका को समझना बहुत जरूरी है, और जो भी लोग नहीं समझ पा रहा है उसको आप समझाइए कि भाई ये blockchain technology Ultima business initial phase में है, समझो मौका को, नहीं तो फिर पछताओगे तुम। जैसे बिटकॉइन दस रुपए के रेट पे बहुत लोगों के पास मौका आया था, कितने लोगों के पास है? लोग बोलता है भाई मैंने तो बिटकॉइन को हजार रुपए पे देखा था, सौ रुपए पे देखा था, लेकिन ले नहीं पाया, आज पछता रहा हूँ। लेकिन जो व्यक्ति ले लिया है, आज उसके पास सौ बिटकॉइन है, एक अरब रुपए का, आज उसका लाइफ चेंज हो गया है। ये सब चीज हम लोग को समझना पड़ेगा। आगे हम लोग चलते हैं। विश्वास। अब मौका तो सब पे आता है, अब उस मौके पर विश्वास कौन कौन लोग करता है? बहुत कम लोग होते हैं जो मौके पर विश्वास करते हैं। और विश्वास कैसा करना पड़ेगा? मतलब दृढ़ विश्वास। जैसा कि अगर आपका माँ आपको कुछ खाने दे रही है और कोई भी व्यक्ति अगर बोल देगा, आपका पड़ोसी, कि इस खाने में जहर है, फिर भी आप खाओगे। क्यों खाओगे? क्योंकि वह आपका माँ ने दिया है आपको। अब माँ कभी भी खाना में जहर बेटा का नहीं मिला सकती। आप उसके बात पर विश्वास नहीं करो क्योंकि आपके अपने माँ पे हंड्रेड परसेंट विश्वास है। जैसे एक बेटी, एक दुल्हन, माँ बाप रिश्ता तय किया, वो व्यक्ति अनजान है, उसको नहीं जानता है, फिर भी अपने माँ बाप पर विश्वास करके वो, वह अपना घर छोड़ के उसके पास अकेला चला गया और जीवन बिता रहा है। उसको पता है कि मेरे पिताजी कभी भी गलत लड़का हमसे ढूंढ नहीं दे सकते हैं। उसी प्रकार से आपको विश्वास करना पड़ेगा कि मेरा अपलाइन कभी भी गलत चीज हमें नहीं दे सकता है, और जो दिया होगा वो अच्छा टेक्नोलॉजी है, इस पे हम लोग काम करेंगे। और विश्वास कैसा? एकदम दृढ़ विश्वास, हंड्रेड परसेंट विश्वास। ऐसा नहीं आधा अधूरा कि बीच में काम किया, चार महीना काम किया, कुछ हुआ नहीं, भाई कंपनी खराब है, सिस्टम खराब है, बेकार है, छोड़ के चला जाओ। अंधविश्वास नहीं, आधा अधूरा विश्वास नहीं, हंड्रेड परसेंट विश्वास होना चाहिए आपको अपने अपलाइन पे, जो आपको बिजनेस दिया है, आपको हाथ पकड़ के रखना है कि वह व्यक्ति हमें बना सकता है। तो कहीं ना कहीं आपको विश्वास समझ में आएगा कि किस प्रकार से आपको विश्वास करना पड़ेगा कंपनी पर, सिस्टम पर, टेक्नोलॉजी पर, सीईओ पे और अपने अपलाइन पे। इस प्रकार से एक बेटी अपने पिताजी पे करता है, एक बेटा अपने माँ पे करता है, उस प्रकार से विश्वास आपको करना पड़ेगा। आगे हम लोग बढ़ते हैं। सोच। देखिए दोस्तों, मौका आपके पास तभी आता है जब आप उसके बारे में सोचते हो। आज कहीं ना कहीं जितने भी लोग हैं यहाँ पे, आज आपने सोचा होगा कि मुझे अपने लाइफ में कुछ चेंजिंग करना है, मुझे पैसा कमाना है, मुझे बहुत बड़ा पैसा कमाना है, तभी जाके आपको Ultima Business का मौका आपको मिला है। बिना सोचे दुनिया में कुछ नहीं होता है। आज ताजमहल भी बना होगा ना, तो उसके पीछे शाहजहां ने सबसे पहले उसको सोचा होगा, उसके बाद वो बना है।
आज हमारे पास मेट्रो दिल्ली में बना है तो कोई ना कोई सोचा होगा तब जाके आज बना हुआ है। आज अगर आप कहीं पर जाते हो घूमने तो कहीं ना कहीं आप उसको पहले चार दिन पहले प्लानिंग करते हो। आप सोचते होंगे कि नहीं, मैं यहाँ पे गाड़ी पकड़ूँगा, यहाँ उतरूँगा, यहाँ पर रूम लूँगा। इस प्रकार से हम लोग सोच के काम करते हैं। उसी प्रकार से इस टेक्नोलॉजी में आने से पहले आपको भी सोचे होंगे कि मुझे भी अमीर बनना है, मुझे भी अपने ड्रीम को पूरा करना है, मेरा भी ड्रीम नहीं पूरा हो रहा है जो मैं काम कर रहा हूँ, भगवान कुछ दे दे। तो भगवान ने आपको अपलाइन के जरिए एक मौका भेजा होगा और जिसे आप विश्वास करके पकड़ लिए हैं और आज आपका लाइफ चेंज हो गया है। और जो जो व्यक्ति अपलाइन पे विश्वास करके और उस मौके को जो आपने सोचा था उसको समझ के जो अपने पास ग्रेप्स किया है, वो आज बहुत बड़ा पैसा कमाया है। उसके पास आज घर रहेगा, बंगला है, बड़ी बड़ी कार्स हैं। जो समय पर मौका को अपनाया है। वैसे सोचते तो बहुत लोग हैं, हम अमीर बन जाए, मेरे पास गाड़ी आ जाए, मेरे पास घोड़ा है, उसके पास होता है नहीं, क्योंकि उसके पास मौका आता है लेकिन वो मौका को पहचान नहीं पाता है, चाहे विश्वास नहीं कर पाता है, तो सब खत्म हो जाता है। तो दुनिया का सबसे पावरफुल चीज जो है वो सोच है। सोच से बड़ा पावरफुल आज तक दुनिया में कोई भी नहीं है। अ, सबसे तेज क्या है? लोग पूछा गया सवाल कि सबसे तेज क्या है, तो कोई बोला सबसे तेज हवा है, सबसे तो बुलेट ट्रेन है, सबसे तेज बंदूक का गोली है। लेकिन उसी में से एक आदमी बोला कि दुनिया में सबसे तेज जो कोई चीज है वह सोच है। आज हम लोग सोचेंगे चाँद पर चल जाएँगे, आज हम लोग सोचेंगे नानी घर चल जाएँगे। इतना तेजी से हम लोग इतना कर सकते हैं अभी, मतलब घूम सकते हैं। तो जो जो व्यक्ति अपना चीजों को सकारात्मक सोचा है उसके साथ सकारात्मक हुआ है। जो जो व्यक्ति नकारात्मक सोचा है वो नकारात्मक हुआ है। अब देखिए, बिल्ली रास्ता काटता है, एक लोग सोचता है कुछ बुरा होने वाला है, कुछ बुरा होने वाला है, कुछ बुरा होने वाला है, कुछ बुरा होने वाला है। बिल्ली रास्ता काट लिया, बुरा हो जाता है उसके साथ। वो बिल्ली रास्ता काटा इसीलिए बुरा नहीं हुआ, उसका जो मन का सोच है वो बुराई को अट्रैक्ट कर रहा है अपने ऊपर, इसीलिए उसके साथ बुरा हुआ। लेकिन जो सोचेगा अब बिल्ली रास्ता काट लिया, अब अच्छा होगा, अब अच्छा होगा, अच्छा होगा, कहीं ना कहीं उसके साथ अच्छा हो जाता है। आप लोग भी इस चीज को सहमत होंगे, बहुत सारे लोग हैं कि आपने ऐसा कुछ चीज सोचा होगा, मतलब बहुत दिन से सोच रहे हैं, सोच रहे हैं, सोच रहे हैं, वो चीज होता है। और बहुत ऐसे लोग हैं जो सोचते नहीं होता है, क्योंकि उनका सोच में वो पावर नहीं है, वो नेगेटिविटी अंदर है। अरे ये ऐसा हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, मतलब नकारात्मक सोच रहे हैं, सोच में भी नकारात्मक सोच रहे हैं। इसमें एक कहानी है जो मैं आपको सुनाना चाहता हूँ आपको। एक गरीब व्यक्ति है, वह कहीं से भीख मांग के एक रोटी लेके आया। अब रोटी में वो खा रहा है कि अब उसका थाली में कुछ नहीं है। अब वो तोड़ रहा है और बोलने का इशारा कर रहा है, बोल रहा खा रहा है, तोड़ रहा है, बोल रहा खा रहा है, तोड़ रहा बोल रहा खा रहा है। अब एक आदमी जो रास्ता से जा रहा था वो पूछा कि भाई तुम्हारे थाली में तो कुछ भी नहीं है, तुम क्या बोल के खा रहे हो? तो मैं सोच रहा हूँ कि रोटी के साथ नमक बोरा हूँ और खा रहा हूँ। तो व्यक्ति ने बोला, अरे भाई सोचना ही है तो पनीर सोचो, चिकन सोचो, मटन सोचो, अंडा सोचो, ये तुम क्या सोच रहे हो नमक? मतलब गरीब है, सोच भी नमक रहा है, वो पनीर सोचने का उसका औकात ही नहीं है, क्योंकि माइंडसेट उस तरह से बना हुआ है। तो भाई मैं जब मैं सोच ही रहा हूँ कि मैं बोर के खा रहा हूँ तो मैं चिकन क्यों नहीं सोचूं, लेकिन नहीं सोच पाएगा क्योंकि वो गरीब व्यक्ति है, जिंदगी में कभी चिकन खाया ही नहीं तो सोचेगा कैसे। उसी प्रकार से आज हमारा समाज में लोग हैं, लोग बड़ा चीज देखबे नहीं किया है, उसको सोचेगा कैसे? कैसे वो सोचेगा कि वन क्लिक में रिपोर्ट आता है, वन क्लिक में Ultima आता है? नहीं आता है, ऐसा हो ही नहीं सकता है। वो देखबे नहीं किया, ऐसे सोचेगा कैसे? लेकिन हम लोग सोचे कि घर पे बैठे बैठे इन्वेस्टमेंट करके पैसा हमारे लिए काम करे, लेकिन हमारे साथ हो रहा है कि हम लोगों ने सोचा है वो चीज। तो दुनिया का सबसे पावरफुल जो चीज है दोस्तों, वह सोच है। हेलो,
Yes sir.
हेलो,
Sir sir voice ठीक है आपकी सर, कंटिन्यू रखें।
मेरा वॉइस ठीक है? अरे मेरा ईयरफोन हिल गया था इसलिए लगा मुझे कि मैं आवाज ही नहीं आ रहा है।
Yes sir. सर बिल्कुल परफेक्ट है सर।
चलिए कोई बात नहीं, आगे हम लोग बढ़ते हैं। अब आता है पैरामीटर। लोग क्यों नहीं सोच पाते हैं? क्योंकि उसका मन में बचपन से ही ये पैरामीटर बांध के रखा हुआ है। बहुत खतरनाक चीज है, आज जिसका बंधा हुआ है तोड़ दो भाई। ये पैरामीटर बहुत खतरनाक चीज होता है। बचपन में माँ बाप मान, बा, बांधते हैं, समाज में स्कूल में टीचर्स बांधते हैं, समाज के लोग बांधते हैं, बच्चा लोग का पैरामीटर सबका बंधा हुआ है। लोग कुछ बड़ा सोच ही नहीं पाता है क्योंकि पैरामीटर के कारण है। एक एग्जाम्पल आप सुने होंगे और एक कहानी बार बार आप सुने होंगे, चाहे तो यूट्यूब पे चाहे कहीं पर भी आपने सोच सुने होंगे। हाथी का जो मालिक है बचपन से उसे एक रस्सी में बांध कर रखता है और धीरे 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 हाथी बड़ा होते जाता है, हाथी बड़ा होते जाता है। और बचपन में वो हाथी कोशिश करता है रस्सी को तोड़ने के लिए, लेकिन रस्सी तोड़ नहीं पाता है। कोशिश करता है साल, दो साल, पांच साल, नहीं तोड़ पाता। अब वो छठा साल से टूटेगा ही नहीं, टूटेगा ही नहीं, सोच लेता टूटेगा ही नहीं, पैरामीटर बंधा गया, टूटेगा ही नहीं। अब वो जब बड़ा हाथी बनता है, वो चाहेगा एक झटका में खूंटा सहित कवाड़ सकता है, लेकिन वो कभी भी कोशिश नहीं करता है। क्यों नहीं करता है? बचपन से उसका मन में पैरामीटर बंधा जाता है। आपने एक और एग्जाम्पल सुना होगा, एक वैज्ञानिक ने इस पैरामीटर को टेस्ट करने के लिए एक कप, मतलब एक बोतल में मधुमक्खी को भर के रख दिए। मधुमक्खी सात दिन तक बंद था, सात दिन तक वो उसी में चक्कर लगाने लगा, उसी में चक्कर लगाना, उसी में चक्कर लगाने लगा। अब व्यक्ति ढक्कन खोल दिया, फिर भी मधुमक्खी उसी में चक्कर लगाने लगा, उसी में चक्कर लगाने लगा। अब देखा बोतल ही हटा हटा दिया, लेकिन फिर भी मधुमक्खी वही घेरा में चक्कर लगा रहा है, चक्कर लगा रहा है, चक्कर लगा रहा है, वो बढ़ ही नहीं पा रहा है, उड़ ही नहीं पा रहा है। मन में क्या हो गया? पैरामीटर बंधा गया। उसी प्रकार से बचपन से हमारे गार्जियन, स्कूल के टीचर, समाज, भाई पढ़ो लिखो नौकरी करो, पढ़ो लिखो नौकरी करो, पढ़ो लिखो नौकरी करो, पढ़ो लिखो नौकरी करो।
यह सब पढ़ते नौकरी कर माँ बाप को पैसा दो।
भाई गोड़ लग रहे हैं बेटा, अच्छा नौकरी मिले, जिसको प्रणाम करो अच्छा नौकरी मिले बेटा। कोई नहीं बोलता है कि भाई अच्छा बिजनेस मैन बनो तुम, दस बारह पंद्रह लोग का नौकरी दो तुम। ऐसा आज तक कोई नहीं सुना होगा कि आपका गार्जियन आपको बोल रहा है, कभी नहीं सोच रहा हो आपको। तो इस प्रकार से हमारा पैरामीटर बंधा हुआ है। और आपके जो डाउनलाइन है, जिसको आप प्लान देने जा रहे हो, उसका मन में पैरामीटर बंधा हुआ है। अब उसको प्लान लेके जाओगे कि भाई 220 यूरो में लाइफ टाइम रिवॉर्ड, बोले ऐसा नहीं होता है। अब वो सुनवे नहीं किया है बचपन से ऐसा होता है, वो कैसे मान लेगा आपका बात? कभी नहीं मानेगा। अब उसको आप दिखाओगे, रोज दिखाओगे, रोज क्लेम करके दिखाओगे, रोज सेल करके दिखाओगे, तब कहीं ना कहीं उसका पैरामीटर टूटेगा। उसके लिए बहुत मुश्किल है। लेकिन जिसका जिसका पैरामीटर टूट गया, आज वो अपना सपना को पूरा कर लिया। तो पैरामीटर को आज के आज ही खत्म करना है। पैरामीटर बहुत खराब चीज होता है, इसको खत्म कर देना, तोड़ देना है, सोच से निकाल देना है। बड़ा सोचो आज से ही, नजरिया। अब देखिए, जब भी कोई कंपनी हमारे बीच आता है, लोगों का पहले ही नजरिया खराब है। अब नजरिया कितना प्रकार का होता है? दो प्रकार का होता है, एक पॉजिटिव नजरिया, एक नेगेटिव नजरिया। जैसे कि मेरा पास एक बोतल है, अब बोतल में यहाँ पर आधा पानी भरा हुआ है, तो कोई लोग बोलेगा बोतल में आधा पानी भरा हुआ है, कोई लोग बोलेगा बोतल तो आधा खाली है। तो ये नजरिया का खेल है सारा चीज। अब उसी प्रकार से जब हम लोग मार्केट में प्लान लेके जाते हैं, किसी व्यक्ति को बताते हैं, तो उसका नजरिया खराब होता है प्रोजेक्ट के प्रति, क्योंकि उसका मन में पहले से नेगेटिव भर देता है लोग, समाज, कि भाई फलाना व्यक्ति ऐसा ही कंपनी आया था चार साल पहले, ऐसा बोल रहा था, बिटकॉइन था, पैसा लगाया था, डूब गया। ऐसे करते करते लोगों को प्रोजेक्ट के प्रति नजरिया खराब कर दिया है, नजरिया गंदा कर दिया है, सोच गंदा कर दिया है। लोग आजकल पॉजिटिव सोचता ही नहीं है, सब लोग नेगेटिव सोचता है। तो सारा का सारा खेल नजरिया का है। अगर आप सही समझते हो तो आपके लिए वो चीज सही है, गलत समझते हो तो लोग गलत है। और एक ही चीज को लोग दो तरीका से देखता है, जैसे कि कोई लोग अच्छाई देखता है, कोई लोग बुराई देखता है। तो सबका अपना अपना मन का साइकोलॉजी होता है, वो उस तरह से लोग देखता है। आगे हम लोग बात करते हैं दौर का। तो जिस प्रकार से भगवान ने इंसान को तीन दौर में बांटा है, बचपन होता है, जवानी होता है, बुढ़ापा होता है। उसी प्रकार से इंडिया में कोई भी कंपनी आता है उसको तीन दौर में बांटा गया है। एक होता है इनिशियल फेज, शुरुआती दौर, फिर प्रसिद्धि दौर, फिर प्रतियोगिता दौर। तो अभी blochchain का क्या आंसर है? इनिशियल फेज है। और इनिशियल फेज में आज तक इंडिया में कोई भी चीज को एक्सेप्ट नहीं किया गया है, कभी नहीं। एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूं, देखिए आज से सौ साल पहले रेलगाड़ी जब आया तो लोग इसमें बैठे रहते थे, क्योंकि पहले क्या होता था ना, कोयला वाला चलता था, तो जब गाड़ी आता था पूरा काला धुआं करके आता था, लोग बोलता था इसको काला भूत आ रहा है, काला भूत आ रहा है। अब क्या करता था अंग्रेज, गांव से आदमी पकड़ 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 के पकड़ पकड़ के रेल में भर देता था और काम पे ले जाता था। अब वहीं काम करवाता था। तो गांव के में- ब- अ, मन में ये मतलब डर बैठ गया था कि भूत आता है, इसमें लोग घुसता है, वापस नहीं आता है। लेकिन जब अंग्रेज ने वहां पर आदत लगाना शुरू किया शुरू किया, जब इसका प्रसिद्धि फेस आया, जब अभी प्रति, प्रतियोगिता दौर आया है, यानी कि लोग रिजर्वेशन कराता है एक एक महीना पहले, दो दो महीना पहले, फिर भी टिकट नहीं मिलता है। इनिशियल फेज में उसी को लोग स्वीकार- मतलब गलत बोल रहा था। जब इंडिया के अंदर गैस सिलेंडर आया था, लोग बोलता था ये बम का गोला है, फूट जाता है, जब लोगों को यूज करना नहीं आता था तो बहुत न्यूज आता था कि यहाँ पर फट गया, वहां पर फट गया, क्योंकि लोग यूज करना नहीं आता था। शुरुआती के दौर में गैस सिलेंडर को लोग बम का गोला समझता था, और आज देखिए किसका घर में गैस नहीं है। सब आज कौन माँ चाहे कौन बहन चूल्हा पे धुआं खा के रोटी और खाना बनाता है? कोई नहीं, पहले ही से गैस बुकिंग हो जाता है। उसी प्रकार से जब कंप्यूटर आया था तो बहुत लोग बोल रहा था नौकरी खा जाएगा भाई, इसको मत लाओ, इसको इंटर मत करो, करोड़ों लोग बेरोजगार हो जाएंगे, कुछ नहीं हो पाएगा। शुरुआती दौर जब कंप्यूटर था, लेकिन धीरे धीरे जब लोग आया, प्रसिद्धि हुआ, नहीं भाई नौकरी नहीं खाता, ये काम को आसान करता है, इसको सीखना पड़ता है, तो आज कंप्यूटर भी फेमस है। उसी प्रकार से एक और एग्जाम्पल है, जब इंडिया के अंदर पे एक कंपनी आई थी बिस्लरी, लोग बोलता था कि जिस देश में गंगा, यमुना, सरस्वती, गोदावरी, ब्रह्मपुत्र नदियां बहती है, वहां पर तू बोतल में पानी बेचेगा, कोई नहीं खरीदेगा, कोई नहीं खरीदेगा। तो बिस्लरी के मालिक सबसे पहले क्या किए थे, दुकान में खुद का पैसा देके बोले तू बोतल रख, तू बोतल रख। दुकानदार को बोलते थे, बोले क्या जगह गिर रहा है, कौन कर देगा। लेकिन जब बाहर से अंग्रेज आते थे, वो बोतल में पानी निकाल के खरीद के पी रहे हैं, इंडिया वाले लोग देख रहा है, अरे ये पानी पीने से गोरा लोग तो, तो पानी पी के गोर होता है, हम लोग भी पीना स्टार्ट किए हैं, आदत लगा, आदत लगा, आदत लगा। आज कौन ऐसा व्यक्ति है जो ट्रेन में पानी लेके जाता है? सब ट्रेन में खरीदता है, रेल नील, रेल नील, बीस रुपया, पंद्रह रुपया, सब लोग खरीदता है, घरे से कोई आज लेके नहीं जाता है। तो आज तीन हजार पांच हजार करोड़ का पूरा बिजनेस बना हुआ है, बिस्लरी कंपनी अकेला लीड कर रहा है पानी को। उसी प्रकार से आज सोलह साल पुराना टेक्नोलॉजी है blockchain टेक्नोलॉजी, crypto currency का टेक्नोलॉजी, लोग इसको एक्सेप्ट नहीं कर रहा। लेकिन जब इसका प्रसिद्धि फेस आएगा दो हज़ार तीस के अंदर पे, उसके बाद दो चालीस पचास के अंदर पे प्रतियोगिता आएगा, तो देख लीजिएगा। हम लोग इनिशियल फेस में हैं, इसलिए हम लोग को मेहनत करना पड़ रहा है। लोग नकारते हैं, लोग भड़ा बुला बोलते हैं, लेकिन हम लोग को डरना नहीं है, क्योंकि शुरुआती दौर में जो झंडा गाड़ा है वो आज दुनिया को लीड कर रहा है। जब इंटरनेट शुरुआत में आए थे दोस्तों, वेब वन, उस पे गूगल आया, आज मार्केट को लीड कर रहा है, इंडिया को, पूरा दुनिया को लीड कर रहा है। उसके ऊपर अमेजोन आया, पहले बेचारा बुक बेचता था विदेश के अंदर पे, धीरे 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 ई कॉमर्स का बहुत बड़ा, आज किसका घर में ऑनलाइन सामान नहीं आता हमको बता दीजिए आप। मेरा तो भरा हुआ है फ्लिपकार्ट, अमेज़न से बर्फी भरा हुआ है, क्योंकि आज हर एक चीज यहाँ पर मैं मंगा के यूज कर रहा हूँ ऑनलाइन। दुकान कौन जाता है गर्मी में इतना। आज पावर बैंक मेरा खराब हो गया, मैं तुरंत मंगाया। आज किताब मेरा एक मंगाना था भाई का, ऑनलाइन मंगाया मैं, बुक स्टोर कौन जाएगा। तो शुरुआती दौर में लोग विश्वास नहीं करता था। जब एटीएम कार्ड आया था, दादाजी को बोले थे भाई ये जो प्लास्टिक का कार्ड है ना, इसमें से पैसा निकलता है। वो हम ही को एक तबड़ा मारे, बोले प्लास्टिक कार्ड से पैसा कैसे निकलेगा, कहाँ से निकलेगा इसमें। जब फिर उनको दिखाया गया इसमें इसे डलाता है, इसे नंबर डलाता है, पैसा निकलता है, तो वो चौंक गए, कैसे हो गया ये चीज। आज एटीएम कार्ड हर एक के घर में है। ये शुरुआती में लोग विश्वास नहीं करता है। उसी प्रकार से आज हमारी कंपनी को लोग विश्वास नहीं कर रहा है, शुरुआती दौर में है, मेहनत लगेगा। आज जो व्यक्ति इस सिचुएशन में खड़ा रह गया, आने वाला दस साल में मार्केट को लीड करेगा वो व्यक्ति, हजारों लोगों को सिखाएगा, हजारों लोग उसे सीखने आएंगे, पैसे देके सीखने आएंगे। आज जूम में फ्री में बताया जा रहा, कोई नहीं आ रहा। आज आने वाले समय में ये जूम पेड क्लास चलेगा कि साढ़े आठ बजे आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, सौ लोग ये रजिस्टर कर पाएंगे, पांच सौ रुपया लगेगा। तब लोग क्या करेंगे, रजिस्ट्रेशन करा के आएंगे। शुरुआती दौर में दिक्कत है, मेहनत करना पड़ रहा, फ्री देना पड़ रहा है। जब जीरो आया था, जियो फ्री दिया एक साल, शुरुआती दौर था फाइव जी फोर जी का, लोग इसको आदत लगाए, आदत लगाए, आदत लगाए। आज दो सौ उनचालीस, दो सौ निन्यानवे, पाँच सौ छह या छह सौ सब भराते हैं। मेरा तो साल भर का है। शुरुआत में मैंने भी यूज किया दवा के फ्री में, आदत लग गया, अब मजबूरी है। अब नेट के बिना कौन रह सकता है, कोई नहीं रह सकता है। शुरुआती दौर में प्रॉब्लम होता है। अब हम लोग आगे बात करते हैं यहाँ पर इनकम के बारे में। देखिए दोस्तों, मार्केट में लोग दो तरीका से इनकम करते हैं। पहला लीनियर इनकम। लीनियर इनकम क्या होता है? अपने समय को बेच के इनकम को करना लीनियर इनकम करते हैं। अब देखिए, मैं आठ घंटा ड्यूटी कर रहा हूं और मैं कमा रहा हूं बीस हजार। मैं सोलह घंटे ड्यूटी करूंगा, मैं कितना कमाऊंगा? चालीस हजार। मैं चौबीस घंटा ड्यूटी करूंगा, कितना कमाऊंगा? साठ हजार। मतलब मैं चौबीस घंटा ड्यूटी करूंगा तो मैं साठ हजार रुपये महीना कमा पाऊंगा। मुझे एक लाख रुपए महीना करना करना पड़े तो मैं नहीं कमा पाऊंगा। तो समय बेच के जो इनकम करता है उसे बोलते हैं लीनियर इनकम।
लेवरेज इनकम किसे बोलते हैं? जो अपने समय को मल्टीप्लाई करके इनकम करता है उसे बोलते हैं लेवरेज इनकम। यानी कि मैं हूं, मैंने अपना बिजनेस पार्टनर बनाया मुन्ना सर को। अब 24 घंटा मेरा, 24 घंटा मुन्ना सर का, यानी कि मेरे लिए कितना घंटा काम हो रहा है? 48 घंटा। अब मुन्ना सर रेफर किए भोला सर को, अब कितना घंटा काम हो रहा है। उसी तरह से मेरे टीम में मैंने 5 लोगों को रेफर किया, मैंने अपने समय को 5 लोगों के साथ मल्टीप्लाई किया, वो अपने 5 लोगों के साथ मल्टीप्लाई करें, यानी कि मेरे लिए रोज अच्छा खासा समय काम हो रहा है। आप सभी को पता है टाइम इज मनी, समय ही पैसा है। यानी कि जितना समय को मल्टीप्लाई करोगे लोगों के साथ उतना पैसा हमारे पास आएगा। समय मल्टीप्लाई नहीं होगा, इनकम आना बंद हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूं आप सभी लोग का क्वेश्चन है, आप लीनियर इनकम करना चाहते हो कि लेवरेज इनकम, या आप कुछ समय समझ सकते हो। आप अपने समय को बेच के पैसा कमाना चाहते हो कि समय को मल्टीप्लाई करके, तो आप कुछ समझ सकते हो। अगर आप समय को बेच कर पैसा कमाना चाहते हो तो जो काम कर रहे हो ये आपके लिए वेलकम है। लेकिन अगर आप लेवरेज इनकम करना चाहते हो तो आप आइए Ultima Business में, रेफरल प्रोग्राम को यूज कीजिए, अपने समय को मल्टीप्लाई कीजिए, अपने इनकम को मल्टीप्लाई कीजिए दोस्तों। तो लेवरेज इनकम करना सीखना पड़ेगा आपको। आते हैं हम लोग महंगाई के रेशियो, हमें लेवरेज इनकम क्यों करना है? आप देखिए 1920 में जिसके पास 1 रुपये इनकम होता था, बहुत ऐसे बुजुर्ग लोग हैं हमारे पास, 1920 में इसके पास 1 रुपया इनकम होता था, वो अपने एरिया का सबसे अमीर आदमी होता था। उसके पास अच्छा घर रहता था, अच्छा बैलगाड़ी का व्यवस्था रहता था, खाना पीना अच्छा खाता था, उसका बेटा बेटी अच्छा स्कूल में पढ़ने जाता था, उसके पास 1 रुपया महीना इनकम था। अब समय बढ़ा, महंगाई बढ़ा, 1940 में जिसके पास 10 रुपया इनकम होता था महीने का, उसका लाइफ स्टाइल अच्छा होता था, उसको अच्छा जीता था, अच्छा खाता था, अच्छा घर है, अच्छा घूमता था। उसके बाद 1960 में जो 100 रुपया इनकम करता था वो अच्छा खासा माना जाता था। 1980 में 1000 रुपया, 2000 में 10,000 रुपया। अब देखिए 80 हम लोग नहीं देखे, 60 नहीं देखे, 40 नहीं देखे, 20 नहीं देखे, इसमें हम लोग झूठ भी बोल, हम झूठ भी बोल सकते हैं आपको, लेकिन 2000 ईस्वी तो यहाँ पर जितने भी लोग हैं सब लोग महसूस किए होंगे। अब हमको बताइए कि 2000 ईस्वी में जिसका इनकम 10,000 रुपया है रहता था, उसके पास अच्छा घर था कि नहीं था, अच्छा गाड़ी था कि नहीं था, उसका बच-, बेटा बेटी अच्छा स्कूल में जाता था कि नहीं जाता था, बिल्कुल अच्छा खाना खाता था कि नहीं खाता था तीनों टाइम। उसी प्रकार से 2015 में जिसका इनकम 50,000 रुपए था, वो व्यक्ति अच्छा खासा लाइफ स्टाइल जी रहा था कि नहीं जी रहा था। और 2020 में जिसके पास 1 लाख रुपया महीना था, वो अच्छा खासा जिंदगी जी रहा था कि नहीं जी रहा था। अब आ रहा 2025, जिसके पास 1.5 लाख रुपया महीना नहीं रहेगा, उसके पास ना अच्छा घर रहेगा, ना अच्छा गाड़ी रहेगा, ना उसका बेटा बेटी अच्छा स्कूल में जाने वाला है, ना वो अच्छा खाना खाने वाला है तीन टाइम। तो हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, 2025 में डेढ़ लाख रुपए इनकम तक पहुँचना पड़ेगा। उसके लिए क्या करना पड़ेगा, लीनियर इनकम की लेवरेज इनकम। लीनियर इनकम में अगर हम लोग पचास हजार रुपया कमा रहे हैं, अभी आठ आठ घंटा बारह घंटा ड्यूटी करके चाहे साठ हजार रुपये कमा रहे, सत्तर हजार रुपये कमा रहे हैं, क्या लगता है दो हजार पच्चीस तक हमारा इनकम साठ हजार से दोगुना होके डेढ़ लाख हो सकता है? कभी नहीं हो सकता है। कुछ परसेंटेज बढ़ता है सरकारी जॉब में, प्राइवेट जॉब में कुछ परसेंट बढ़ता है, हर साल हजार रुपया प्राइवेट जॉब में, और सरकारी जॉब में कुछ परसेंटेज बढ़ता है। तो हम लोग अगर साठ हजार रुपया कमा रहे हैं तो नहीं कमा पाएँगे। तो कहीं ना कहीं हमें अपने इनकम को लेवरेज करना पड़ेगा, कुछ ऐसे प्रोजेक्ट में आना पड़ेगा जो लेवरेज इनकम करने में हमें मदद कर रहा है। और Ultima business blockchain टेक्नोलॉजी आपके लिए वह लेवरेज इनकम करने का सबसे अच्छा प्रोजेक्ट है, जहाँ आपको ड्रीम को पूरा करना है। एक अच्छा घर, एक अच्छा गाड़ी, बच्चे को अच्छा खासा स्कूल में अच्छा खाना, अच्छा लाइफ स्टाइल। तो उम्मीद करता हूँ आप लेवरेज इनकम करेंगे, Ultima Business करेंगे, blochchain टेक्नोलॉजी में आएँगे, क्योंकि आपको 2025 तक डेढ़ लाख रुपए महीना कमाने की ओर जाना है। लेकिन 2025 तो बहुत दूर का बात है, 2024 में ही बहुत सारे लोग डेढ़ लाख रुपए मंथली तक पहुँच जाएँगे। बाकी उम्मीद करता हूँ जो भी प्रेजेंटेशन मैंने दिया आपको आज, आपको अच्छा लगा होगा, चीजों को समझ में आया होगा। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू एवरीवन। आपने पूरे प्रेजेंटेशन को बहुत पेशेंस से सुना, हर एक चीज को समझा और आपको पता चल गया किस प्रकार से साइकोलॉजी होता है लोगों को और किस प्रकार से हमें लीड करना पड़ेगा, क्या क्या लोग हमारे कस्टमर को समझाना पड़ेगा। बाकी बहुत बहुत धन्यवाद। Back to host Kamlesh Verma ma'am.
Thank you very much sir. आपने सर बहुत अच्छे से प्रेजेंटेशन दिया और सर हम सभी को समझ में आया कि सारा खेल सोच का है, माइंडसेट का है। जैसे भी हम माइंडसेट को अपने रखेंगे वैसे ही हमारे साथ होगा। और सर आपने बहुत ही बेहतरीन तरीके से बताया बिल्कुल डीप में कि हमें किस तरीके से यहाँ पर प्लान को शेयर करना चाहिए, किस तरीके से अपने माइंडसेट को चेंज करना चाहिए। जो भी पर्सन माइंडसेट के हिसाब से चलेगा वो हमेशा ग्रो करेगा और अपनी इनकम को वो कैसे ग्रो कर सकता है। समय के साथ महँगाई भी बढ़ रही है तो उसी हिसाब से हमें भी चलना है। और sir thank you very much sir, आपकी गाइडलाइन हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है और सर आप हमारे लिए नए नए टॉपिक लेके आते हैं। और अभी हमारे बीच हमारे डायमंड लीडर मौजूद हैं, तो मैं ज्यादा देर नहीं करते हुए सर को यहाँ पर इनवाइट करना चाहूँगी।
मैं इनवाइट करना चाहूंगी मिस्टर अभिमन्यु कुमार सर के लिए। मोस्ट वेलकम सर। सर आज का जो प्लान प्रेजेंटेशन सर के द्वारा दिया गया सर आप उसके बारे में बताएं और सर हमें गाइड करें, एजुकेट करें। Most welcome sir.
Thank you thank you so much ma'am और thank you Rahul Pathak sir को हमारी पुरानी यादों को ताज़ा करने के लिए, क्योंकि आज वो हमारे पुरानी यादों को ताज़ा कर दिए हैं। अभी से तीन साल चार साल पहले ये सारी चीज़ें हमारे लाइफ में आई थी और Rahul पाठक सर आज लीनियर और लेवरेज और वो ज़ीरो की कहानी सामने लेकर के आ गए। ये सच्चाई है। जब आज तक हमारे बड़े बुज़ुर्ग हर दस, हर सौ साल के बाद, सॉरी हाँ हर सौ साल के बाद एक ज़ीरो को कम नहीं कर पाए, क्या लगता है क्या अगले सौ साल के बाद हमारी एक ज़ीरो घट जाएगी? हर सौ साल के बाद आपके पैराग्राफ आपके डायग्राम में देखेंगे, हर हर सौ साल के बाद एक ज़ीरो सटता चला जा रहा है। इसकी, इस पैराग्राफ को देखने के बाद अगर अभी भी अगर हम लोग अपने आप को नहीं बदलें तो शायद हम लोग इस दुनिया का सबसे गरीब इंसान होंगे। ठीक है? तो अभी के अकॉर्डिंग हमें चलना पड़ेगा। हमें अपना ज़ीरो को हमेशा बढ़ाने की कोशिश करना है। अगर आप ज़ीरो नहीं बढ़ाते हैं तो शायद आने वाला टाइम जो 2050 का जो विजन देखा जा रहा है कि आने वाला सेकेंड दुबई इंडिया बनने वाला है, तो उस टाइम।